तो हेलो दोस्तों, आप सभी का एक बार बहुत बहुत स्वागत है हमारी इस यूट्यूब चैनल पर। जो भी छात्र छात्रा मदरसा से यानी एग्ज़ाम दिए थे, मदरसा बोर्ड का वास्तानिया का, उन सभी छात्र छात्राओं का वास्तानिया का रिजल्ट जारी कर दिया गया है, ठीक है। अभी के इस वीडियो में आपको हम तमाम जानकारी देंगे कि कैसे आप अपना रिजल्ट चेक कर सकते हैं वास्तानिया का, और आपका जो रिजल्ट है जिसमें आप फर्स्ट डिवीज़न आए, सेकेंड डिवीज़न आए है, क्या है, उन सभी बातों को आपको इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ, ठीक है, कि कैसे आप अपने फ़ोन से, मोबाइल फ़ोन से जो ना अपना आप रिजल्ट कैसे देख सकते हैं, ठीक है। जैसा कि यहाँ आप देख सकते हैं मेरे पास एक छात्र है जिनका यहाँ पर जो है रिजल्ट मैंने यहाँ पर चेक करके देखा और ये बिल्कुल हंड्रेड परसेंट दो हज़ार तेईस का रिजल्ट है, जो आपको को मैं इस वीडियो में क्लियर करके दिखाने वाला हूं कि कैसे अपना रिजल्ट आप खुद से चेक कर सकते हैं अपने मोबाइल फ़ोन से, ठीक है। तो उसके लिए जाना है गूगल में, जो इस चैनल का नाम है point of study dot com, इस तरह से आपको सर्च करना है। तो गूगल में आने के बाद जो इस चैनल का नाम है यहाँ पर Point of study, यहाँ से जैसे कि देख सकते हैं यहाँ मैंने Point of study लिखा, ठीक है। जैसा कि तो जैसे कि आप देख सकते हैं point of study dot com आया, सिंपल आपको क्या करना है, इसी वाला पर आपको क्लिक कर देना है, ठीक है। तो जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो इस तरह का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। थोड़ा सा नीचे बढ़ेंगे और यहीं पर देखिए, यहाँ पर देखिए, यहाँ पर दो चीज़ से आप चेक कर सकते हैं। एक लेटेस्ट अपडेट में देखिए यहाँ पर लिखा है Bihar Madrasa board Wastania result out check here, ठीक है, या वास्तानिया रिजल्ट ऐसे चेक करें, ठीक है। यहाँ पर दिया गया है, बस यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है, ठीक है। यहाँ से आप चेक कर सकते हैं, या उसके बाद या नीचे बढ़ेंगे तो एक सेक्शन देखने को मिल जाएगा रिजल्ट का। यहाँ आप देख सकते हैं रिजल्ट का सेक्शन बनाया गया है, इस पर भी आपको लिखा हुआ है, यहाँ पर देख सकते हैं, इस पर सिंपल आपको क्लिक कर देना है, ठीक है। तो यहाँ पर किसी भी आप क्लिक कर सकते हैं। तो जैसे मैंने लेटेस्ट अपडेट में यहाँ पर अपलोड कर दिया हूँ, अपडेट कर दिया हूँ, आप अपने अपने है ना खुद मोबाइल से जो है ना कैसे चेक कर सकते हैं उसके बारे में आपको बताया गया डिटेल्स में, इसको पढ़ लेना, ठीक है। उसके बाद रिजल्ट चेक करने के लिए यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है लिंक वन और लिंक टू, तो किसी भी आप पे आपको है ना क्लिक कर सकते हैं, या नीचे लिखा हुआ है हिंदी में यहाँ पर भी देख सकते हैं, तो यहाँ पर किसी भी लिंक पर क्लिक कर सकते हैं, ठीक है। तो जैसे मैंने यहाँ पर लिंक वन पर क्लिक किया तो इस तरह का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर थोड़ा सा नीचे बढ़ेंगे और उसके बाद यहाँ पर देखिए, यहाँ पर थोड़ा आपके नेटवर्क पर डिपेंड पड़ेगा कि आपका नेटवर्क कितना फास्ट है, उसके अकॉर्डिंग ये खुलेगा, ठीक है। तो जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर खुल गया और उसके बाद नीचे बढ़ेंगे और यहाँ पर देखिए, यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है सारा का सारा डिटेल्स में लिखा हुआ है एनुअल एवोल्यूशन, समझिए। उसके बाद जो ना यहाँ पे वास्तानिया रिजल्ट दिया ना, यहाँ पे लिखा हुआ है वास्तानिया रिजल्ट दो हज़ार तेईस, ठीक है। तो नीचे बढ़ेंगे, उसके बाद यहाँ पर देखिए क्या करना है, यहाँ पर आपका ना रोल कोड और रोल नंबर डालना है, ठीक है। तो जैसा कि आप सभी को पता है कि जब आप वास्तानिया का एग्ज़ाम देने जा रहे थे तो उसमें आपका रोल कोड था, जो कि आपके विद्यालय का रोल कोड होगा। इस अगर आप कहीं के भी है, ठीक है, तो यहाँ पर जैसे मान लीजिए एक जिला का मैं बता रहा हूँ, यहाँ पर STM लिखा हुआ, ठीक है। तो यहाँ पर STM होगा, इसके बाद माइनस दे देंगे, मोबाइल में माइनस होगा, और जो भी आपका रोल नंबर होगा, जैसे इस तरह से आपका रोल नंबर होगा, इस तरह आपको लिखना है, ठीक है। तो जैसे लिखेंगे और उसके बाद यहाँ पर डालने के बाद यहाँ पर क्या करना है, पब्लिश पर क्लिक करना है। क्या करना है, पब्लिश पर क्लिक करना है। तो आप अपना रिजल्ट आप खुद से देख सकते हैं, ठीक है। जैसे मेरे पास एक छात्रा छात्र का है, तो यहाँ पर मैं आपको दिखाता हूँ कैसे आप रिजल्ट चेक करेंगे, समझिए। तो उसके लिए आप देखिए जो छात्र का यहाँ पर दिया गया है STM दिया हुआ है, उसके बाद जो है ना यहाँ पर मैंने माइनस दिया, उसके बाद जो है ना जो भी उसका रोल नंबर है यहाँ पर रोल नंबर डाल देते हैं, ठीक है। तो उसका रोल नंबर यहाँ पर दिया हुआ है जीरो, हाँ, उसके बाद यहाँ पर देखिए इसका रोल नंबर हो गया, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर रोल नंबर डालने के बाद यहाँ पर देखिए क्या करना है कि यहाँ पर पब्लिश लिखा हुआ है, इस पर आपको क्लिक करना है, ठीक है। तो जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ पर थोड़ा सा वेट करने के लिए बोलेगा और नीचे बढ़ेंगे और यहीं देखिए इसका रिजल्ट चेक करने के लिए बोला है, ठीक है। अगर आपका ए ग्रेड है तो मतलब फर्स्ट डिवीज़न है, ठीक है। अगर आपका बी ग्रेड है तो सेकेंड डिवीज़न है, और आपका सी सी डी सी ग्रेड है तो थर्ड डिवीज़न है। यहाँ से आप अपने मोबाइल फ़ोन से आप खुद से चेक कर सकते हैं, ठीक है। तो दोस्तों यदि आपको वीडियो पसंद आया, वीडियो को लाइक कर दिए, चैनल पर आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और दोस्तों के पास शेयर कर दिए कि ऐसे आप इस वीडियो को है ना, ताकि है ना दोस्त भी है ना अपना रिजल्ट चेक कर पाएंगे, ठीक है।